नमस्कार साथियों, आज सत्तर हजार से ज़्यादा युवाओं को भारत सरकार के विभिन विभागों में सरकारी नोकरी का नियुक्ति पत्र मिल रहा है। आप सभी ने कड़ी मेहनत से ये सफलता हासिल की है। मैं आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई और सुबकामनाई देता हूँ। कुछी दिन पहले गुजरात में भी ऐसा ही हजारों लोगों को रोजगार देने वाला रोजगार मेले का आयोजन हुआ था। इसी महिने असम में भी एक बड़े रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। भारत सरकार और बीजेपी सासीत राज्य सरकारों में इस तरह के रोजगार मेले युवाओं के प्रती हमारे कमिटमेंट को दरसाते हैं। साथियों, बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने सरकारी भरती प्रक्रिया को जादा तेज करने, जादा पारदर्सी और निस्पक्ष बनाने को भी प्रात्पिक्ता दी हैं। पहले स्टाफ सिलेक्शन बौर्ड भरती प्रक्रिया को पूरा करने में करीब करीब 15-18 महने का बक्त लेता था, यहने करीब करीब डेड़ साथ। आज ये प्रक्रिया छे से आठ महने में पुरी हो जाती है। पहले सरकारी नोकरी के लिए आवेदन करना ही बहुत मुश्किल होता था। एक एप्लिकेशन फॉर्म लेने के लिए गंटों लाइन में लगो रहो। डॉक्यूमेंट्स को एटेस्ट करवाने के लिए गैजेटेड ऑफिसर्स को खोजो। फिर एप्लिकेशन को डाग द्मारा भीजा जाता था। और इसमें ये भी पता नहीं चलता था कि वो एप्लिकेशन समय पर पहुची या नहीं पहुची। जहां पहुचना था वहां पहुची कि नहीं पहुची। आज आवेदन करने से लेकर नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया अनलाइन हो गई है। आज डॉक्यूमेंट को सिल्फ एटेस करना भी परियाप्त होता है। ग्रुप C और ग्रुप D के पदों पर भरती के लिए इंटर्यू भी खतम हो गए है। इन सारे प्रयासों का सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि ब्रस्टाचार या भाई भती जावाद की संभावनाएं खतम हो गई हैं। साथियों, आज का दीन एक और वजह से बहुत विशेश हैं। नव साल पहले, आज के ही दीन, सोला मै को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे। तब पूरा देश उत्सा, उमंग और विश्वात से जुम उठा था। सबका साथ, सबका विकास के मंत्र के साथ कदम बढ़ाने वाला भारत आज विशित भारत बनने के लिए प्रयास कर रहा है। जैसे नव साल पहले, सोला मै को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे। वैसे ही आज एक और भी महत्वपुन दीन है। आज हमारे एक महत्वपुन प्रांत हिमाले की गोद में बसा हुआ। सिक्किम प्रांत का भी स्थापना दिवस है। साथियों, इन नव वर्षों के दवरान रोजगार की नई संभावनाओं को केंदर में रख करके सरकार की नितियां तयार की गई। आदूनिक इंफ्रास्टर्टर का निर्माण हो, ग्रामे छेत्रों का विकास हो, या फिर जीवन से जुड़ी सुवीधाओं का विस्तार हो, भारत सरकार की हर योजना, हर नीति युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बना रही है। साथियो, बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने केपिटल एक्सपेंडिचर पर करीब करीब 34 लाख करोड रुपिये खर्च किये हैं मुलभूत सुवीधाओं के लिए। इस साल के बजेट में भी केपिटल एक्सपेंडिचर के लिए दस लाख करोड रुपे ताय किये गए हैं। इस राची से देश में नए हाइवे बने हैं, नए एरपोर्ट, नए रेलरूट, नए पूल, अनगिनेत ऐसे आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्मार से भी देश में लाखों नए रोजगार बने हैं। जिस स्पीड और स्केल पर आज भारत काम कर रहा है, यह भी आज़ादी के 45 साल के इतिहास में अभूत्पुर्व हैं। 70 साल में भारत में सिर्फ 20,000 किलोमेटर के आसपास रेल नाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ था। जबकि हमारी सरकार में बीते 9 साल में भारत में करीब करीब 40,000 किलोमेटर रेल नाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है। याने डबल, 2014 से पहले हमारे देश में हर महीने सिर्फ 600 मीटर, 600 मीटर नई मेट्रो लाइन बिचाई जा रही थी। आज भारत में हर महीने 6 किलोमेटर उस समय हिसाब मीटर का था, आज हिसाब किलोमेटर का है। छे किलोमेटर नई मेट्रो लाइन का काम पूरा हो रहा है। 2014 से पहले देश में 4 लाग किलोमेटर से भी कम ग्रामीड सडके थी। आज देश में 7 लाग किलोमेटर से भी जादा ग्रामीड सडके हैं। यह भी करिब करिब डेबल। 2014 से पहले देश में सिरफ 74 एरपोर्ट थे। आज देश में एरपोर्ट की संख्या भी बढ़कर 150 के आसपात पहुँच रही हैं। यह भी डेबल। बीते 9 वर्ष में देश में गरीबों के लिए जो 4 करोड पके घर बनाए गए हैं। उन्होंने भी रोजगार के अनेक नए अवसर बनाए हैं। गाउं गाउं में खुले 5 लाग कौमन सर्विस सेंटर। आज रोजगार का बड़ा माध्यम बने हैं। युवाओं को विलेज लेवल एंट्रेपरनर्स बना रहे हैं। गाउं में 30,000 से जादा पंचाय धवन बने हैं। या फिर 9 करोड घरों को पानी के कनेक्शन से जोड़ना। इस सभी अभ्यान बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा कर रहे हैं। देश में आ रहा विदेशी निवेश हो या फिर भारत से रिकॉर्ड एक्सपोर्ट ये देश के कोने कोने में रोजगार के आउसर बना रहा है। साथियों बीते नव वर्षों में नेचर अब जॉब में भी बहुत तेजी से बढ़लावाया है। बदलती हुई इन परिश्चितियों में युवांगों के लिए नए सेक्टर्स उभर कर आए हैं। केंद्र सरकार इन नए सेक्टर्स को भी निरंतर सपोर्ट कर रही है। इन नव वर्षों में देश ने स्टार्ट अप कल्चर की नई क्रांती देखी है। 2014 में देश में जहां कुछ सो स्टार्ट अप से वहीं इनकी संक्या आज एक लाख स्टार्ट अप तक पहुँच रही हैं। और अनुमान ये हैं कि इन स्टार्ट अप में कम से कम दस लाख युवाओं को रोजगार दिया है। साथियों इन नव वर्षों में देश ने कैप एग्रिगेटर्स यानी एप के जरिये टैक्सी को भारतिये शहरों की नई लाइप लाइन बनते जिखा है। इन नव वर्षों में ओनलाइन डिलिवरी का एक ऐसा नया सिस्टिम तयार हुआ है जिसने लाखों युवाओं को रोजगार दिये है। इन नव वर्षों में ड्रोन सेक्टर में नया उचाल आया है। फर्ट्रिलाइजर के छिड़काव से लेकर दवाईयों की सप्लाई तक में ड्रोन का इस्तेमाल बढ़ रहा है। इन नव वर्षों में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम साट सहरों से आगे बढ़कर छैसों से भी जादा सहरों में पहुंच गया है। साथियों, बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने मुद्रा योजना के तहट 23 लाग करोड रुपिये देश के युवाओं को दिये हैं। इस राची से किसी ने अपना नया व्यापार कारोबार शुरू किया है, किसी ने टेक्सी खरी दी है, किसी ने अपनी दुकान का विस्तार किया है और इनकी संख्या लाखों में नहीं। मैं गर्व से कहता हूँ, ये संख्या आज करोडों में हैं। करीब करीब 8-9 करोड लोग ऐसे हैं, जिनोंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना स्वतंत्र काम शुरू किया है। आज जो आत्मन निर्भर्द भारत अभ्यान चल रहा है, उसका भी आधार देश में मैनुफेक्चरिंग के माध्यम से रोजगार काम निर्मान करना है। पियलाई स्किम के तहट केंद्र सरकार मैनुफेक्चरिंग के लिए करीब दो लाग करोड रुपे की मदद दे रही है। ये राशी भारत को दुनिया का मैनुफेक्चरिंग हब बराने के साथ ही लाखो युवाओं को रोजगार में भी सहायता करेगी। साथियों भारत के युवाओं के पास अलग-अलग सेक्टरस में काम करने की स्कील रहनी भहुत जरूरी है। इसके लिए देश में उच्च सिक्षा संस्थानों कौशल विकास संस्थाना का भी युद्ध स्तर पर निर्मान हो रहा है। साल 2014 से 2022 के बीच हर साल एक नया IIT और एक नया IIM तयार हुआ है। पिछले नव वर्सों में आउसतन हर हपते एक युनिवर्सिटी और हर दिन एब्री डे दो कॉलेज खोले गए हैं। हमारी सरकार आने से पहले देश में 720 के आसपास उनिवर्सिटी थी। अब इनकी संख्या बढ़कर 1100 से जादा हो गई है। साथ दसकों में देश में सिरफ साथ एम्स तयार किये गए थे। पिछले नव वर्षों में हम 15 नए एम्स बनाने की तरफ बड़े हैं। इन में से कई अस्पतालों ने अपनी सेवाए देनी भी शुरू कर दिये। 2014 तक पूरे देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे। आज इनकी संख्या लगबग 700 हो चुकी हैं। कॉलेज बढ़े तो स्वाभाईक तोर पर सीटों की संख्या भी बढ़ी हैं। युवाओं के लिए उच्च सिख्षा की पढ़ाई के अवसर बढ़े हैं। साल 2014 से पहले हमारे देश में MBBS और MD की सीटे सिर्फ 80 हजार के आसपास ही होती थी। अब देश में MBBS और MD की सीटे बढ़कर एक लाग 70 हजार से भी जादा हो गई हैं। साथियों किसी काम के लिए कौशल का विकास करने में हमारी ITIs ये भी महत्वपण भूमी का निभा रही हैं। बीते नव वर्षों में देश में लगवग हर रोज एवरी डे एक नई ITI का निर्माण किया गया है। आज देश की करीब 15,000 ITIs में देश की नई जरुरतों के मुताबिक नए कोर्से शुरू किये जा रहे हैं। PM कौशल विकास योजना के तहट अब तक सवा करोड से जादा युवाओं को स्क्रिल ट्रेनिंग भी दी गई है। साथियों सरकार के इन प्रयासों से कितने ही नए सेक्टर में रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं। मैं आपको सिर्फ एक उधारन देना चाहता हूँ, EPFO का। अगर हम वर्थ 2018-19 के बाद के EPFO के नेट पेरोल के आंकडों को ही देखें। तो साड़े चार करोड से ज़्यादा लोगों को फॉर्मल जॉप मिली हैं। Employee Provident Fund Organization का जो पेरोल डेटा है, उसे साब पता चलता है कि भारत में फॉर्मल जॉप में निरंतर बृद्धी हो रही हैं। Formal Jobs में इस बृद्धी के साथ ही देश में स्वरोजगार के मोके भी लगातार बढ़ रहे हैं। साथियों, बीचे कुछ सब्ता में जीच तरह की खबरे आई हैं, वो भारत में इंडिस्ट्री और इंवेस्टमेंट को लेकर अबुत्पुर्व पॉजिटिविटी को दिखाती हैं। कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात वाल मार्ट के सी यो से हुई। उन्होंने विश्वात जताया कि उनकी कंपनी अगले तिन-चार वर्षों में ही भारत में असी हजार करोड रुपी के सामान का एक्सपोर्ट करने लगेगी। हमारे जो युवा लॉजिस्टिक्स और सप्लाइचेन सेक्टर में काम करना चाहते हैं यह इनके लिए बहुत बड़ी ख़बर है। सिस्को के CEO में ने भी अपनी भारत यात्रा के जैरान मुझे बताया तो भारत में बने आठ हजार करोड रुपीय के प्रोडस के एक्सपोर्ट का लक्स लेकर चल रहे हैं। कुछ दिन पहले ही एपल के CEO भी भारत आये थे। भारत के उजवल भविश्य और खासकर मोबाइल मैनिफेक्टरिंग को लेकर वो भी बहुत विश्वास से भरे हुए थे। दुनिया के मज़ूर सेमिकंड़क्टर कंपनी एन एक्सपी इसके टॉप एग्यूटिव भी हाली में मुझसे मिले हैं। वो भारत के सेमिकंड़क्टर एको सिस्टिम के निर्माण और उसके सामर्थ को लेकर बहुत पोजिटिव हैं। फॉसकॉन ने भी भारत में अनेक प्रोजेक्ट में हजारों करोड रूपिय का निवेश शुरू कर दिया है। अगले एक सब्ता में दुनिया की बड़ी कंप्यों के बहुत सारे CEO से फिर से एक बार मेंने मिलना होने वाला है। वे सभी भारत में निवेश के लिए जोश से भरे हुए हैं। यह सारी बाते यह सारे प्रयाद दरसाते हैं कि भारत में अलग-अलग सेट्रस में कितनी तेजी से रोजगार के नए अवसर बन रहे हैं। साथियों देश में चल रहे विकास के इस महायग्य में इतने बड़े परिवर्तनों में अब आपकी सीधी भूमी का होगी। अगले पचीस वर्सों में आपको अपने दाईत्वों को पूरा करने के साथ साथ विक्षीद भारत के संकल्पों को भी साकार कर रहा है। मेरा आप सबसे आग रहें कि इस अवसर का भरपूर उपयोग करें। आज से आपके जीवन में सीखने का भी एक नया दौर शुरू हो रहा है। सरकार का बहुत जोर अपने कर्मचारियों के नए स्किल्ड डेवलप्मेंट पर भी है। इसी को ध्यान में रखते हुए ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आइगोट कर्मयोगी शुरू किया गया है। इस प्लेटफॉर्म पर कई तरह के कोर्सिस उपलब्द हैं। आप उनका पूरा उपयोग करें। आपकी क्षमता जीतनी भड़ेगी। इतना अपने कारिय पर सकारात्पक प्रभाव पड़ेगा। और शमतावान लोगों के कारण कारिय पर जो सकारात्पक प्रभाव होता है। उसका प्रभाव देश की सभी गति विद्यों में सकारात्पकता को गति देता है। आज इस महत्वपून अवसर पर आपके जीवन के बहुत महत्वपून पड़ाव पर मैं एक बार फिर आपको तो बसाई देता ही देता हूं। आपकी नई आत्रा के लिए शुब कामना है देता हूं। साथ साथ आपके परिजनों को भी आपके परिवार जनों को भी क्योंकि उन्होंने भी आपको बड़ी आशा अपेशा और उमंग के साथ जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ दिया है। आज उनको भी मैं अनेक अनेक शुब कामना है देता हूं। आपके उजबल भविश के लिए प्रार्थना करते हुए फिर एक बार बहुत बहुत धन्यवाद।